देश में इस समय सियासी पारे के सामने पड़ रही भीषण गर्मी थोड़ी हल्की नजर आ रही है। जी हां, क्योंकि अब उन राज्यों के चुनाव होने हैं जहां पर पूरी देश की नजरें टिकी हुई हैं। चाहे वो दिल्ली का चुनाव हो, चाहे वो वाराणसी का चुनाव हो, या फिर कहें अमेठी और रायबरेली का चुनाव हो, इस समय देश की नजरें ये कुछ चुनिंदा सीटें हैं जिन पर टिकी हुई है। वैसे तो Rajasthan के दिग्गज पूरे देश में प्रचार प्रसार करके कोई modi की गारंटियां बांट रहा है तो कोई modi की खामियां गिना रहा है, लेकिन इस समय देश में एक सीट है जो काफी चर्चाओं में है, क्योंकि इस बार राहुल गांधी उस सीट से प्रचार प्रसार करते हुए नजर नहीं आएंगे और वो सीट है अमेठी की। जी हां, अमेठी की सीट पर Congress आला कमान ने अपने तमाम दिग्गजों की ताकत को झोंक दिया है। इस सीट से ना सोनिया गांधी चुनाव लड़ रही हैं, ना प्रियंका गांधी और ना ही राहुल गांधी और ना ही Congress का कोई बड़ा दिग्गज इस सीट से नजर आ रहा है। लेकिन इसके बावजूद भी Congress ने अपनी पूरी ताकत अमेठी की सीट पर क्यों झोंकी है, ये समीकरण बड़े दिलचस्प है। देखिए, अमेठी की सीट से Congress के प्रत्याशी KL Sharma मौजूद हैं। KL Sharma के लिए कहा जाता है कि वो गांधी परिवार के काफी करीबी हैं, या यूं कहें कि एक तरह से वह गांधी परिवार के परिवारजन के रूप में ही हैं। जब अमेठी की सीट से KL Sharma को मजबूत करने की बात आई तो आला कमान की नजरें सीधी पड़ी Rajasthan के ऊपर। देखिए, कहा जाता है कि Rajasthan की राजनीति में वो धुरंधर पैदा हुए हैं जिन्होंने इतिहास लिखा है, और Rajasthan की राजनीति में सबसे बड़े जादूगर कहे जाने वाले ashokgehlot पर सबसे पहले आला कमान ने भरोसा जताया। दस दिन पहले ही ashokgehlot अमेठी पहुंच चुके हैं और वहां लगातार KL Sharma को मजबूत करने के लिए अपनी टीम के साथ दिन रात एक करे हुए हैं। तो वहीं अब पीसीसी चीफ govindsinghdotasara भी अपनी टीम के साथ अमेठी में पहुंच गए हैं। कुल मिलाकर अगर बात की जाए कि Rajasthan के Congress के दिग्गजों की, तो कुल तैंतीस दिग्गज इस समय अमेठी की सीट पर KL Sharma को मजबूत करने के लिए प्रचार प्रसार तो कर ही रहे हैं, साथ ही इंडिया गठबंधन के तहत modi को टक्कर देने की बात भी हर चुनावी सभा में कही जा रही है। इसके साथ ही एक बार फिर से आला कमान ने dharmendra राठौड़ पर बड़ा भरोसा जताया है। उनको अमेठी का कोऑर्डिनेटर बनाया गया है। dharmendra राठौड़ ही तय करेंगे कि किन नेताओं की सभा कहां होगी, रैलियां कहां होगी। इसके साथ ही तीन मौजूदा विधायक और नौ पूर्व विधायकों को भी अमेठी की सीट पर उतारा गया है कि वह KL Sharma को मजबूत करे। ऐसे में अब देखना होगा कि अमेठी की वो सीट है जहां से Congress कमजोर नजर आई थी। राहुल गांधी के पाले भी इस सीट से हार मिली हुई है। ऐसे में अब Rajasthan के 33 दिग्गज अमेठी की सीट को मजबूत करने के लिए मैदान में हैं, तो वहीं पीसीसी चीफ गोविंद सिंह dotasara, पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot और dharmendra राठौड़ की साख भी इस सीट पर दांव पर लगी हुई है, जो loksabha चुनावों के बाद उनका भविष्य तय करेगी। आप देखते रहिए The Nagari News। मैं हूं ललित वर्मा।